Question number 2, a die was thrown 20 times and the following outcomes were recorded. 5 2 1 3 4 4 5 6 2 2 4 5 5 6 2 2 4 5 5 1. Arrange the above data in ascending order and prepare the frequency table. देखो ये कह रहा है एक डाइस को 20 बार फेंका गया है और कुछ आउटकम्स ये आए हैं, इनको अरेंज कर दीजिए आप किसमें, असेंडिंग ऑर्डर में। और फिर क्या करना है, प्रिपेयर करना है फ्रीक्वेंसी टेबल। तो देखिए सबसे पहले इसने हमसे क्या कहा कि आप डाटा को अरेंज करो असेंडिंग ऑर्डर में। तो आप लिखना सॉल्यूशन और लिखना arranging data in ascending order. ठीक है, तो डाटा को हम किस में कर रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में। तो सबसे छोटा क्या आता है, देखो इन सब में सबसे छोटा क्या है, 1। तो 1 को मैंने लिखा। अब देखो ये कितने बार है 1, एक बार यहां और एक बार यहां, तो 1 दो बार आया है। फिर 1 से बड़ा क्या होता है, 2। 2 कितने बार है, देखो 1 2 3 4 5, तो 2 जो है हमारा 5 बार आया है, तो हम 2 को कितने बार लिखेंगे, 5 बार। इसके बाद देखो 2 से बड़ा क्या होता है, 3, तो 3 कितने बार है, देखो 1 और कहीं है आगे नहीं है, तो 3 को एक बार। इसके बाद 4, तो 4 देखो कितने बार है, 1 2 3 4, तो हमारा 4 जो है 4 बार आया है। ठीक है, 4 से बड़ा 5, 5 कितने बार आया है देखो 1 2 3 4 5 6, तो 5 जो है हमारा वो कितने बार आया है, 6 बार, तो आप 6 बार 5 को लिखना। ठीक है, तो 6 बार लिख दिया मैंने। फिर देखो 6 कितने बार आया है, तो 6 आया है एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, तो 2 बार आया है 6, तो हमने लिखा ऐसे 6 और 6। तो डाटा को हमने असेंडिंग ऑर्डर में तो कर दिया। अब हम क्या बनाएंगे, फ्रीक्वेंसी टेबल। तो अब लिखना है ऐसे फ्रीक्वेंसी और टेबल। तो फ्रीक्वेंसी टेबल में पहले लिखना ऑब्जर्वेशन, कि हम किसको ऑब्जर्वेशन, किसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ऑब्जर्वेशन में हम कर रहे हैं ऑब्जर्व किसको पहले, वो मैं लिखता हूं। तो सबसे पहले ऑब्जर्वेशन में ऑब्जर्व कर रहे हैं किसको, 1 को। तो 1 की फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी मतलब कि कितने बार 1 आ रहा है। तो 1 कितने बार आ रहा है, देखो कितने बार आ रहा है, 2 बार, तो 1 की फ्रीक्वेंसी है 2।
फिर ऑब्जर्व करते हैं किसको, टू को। तो टू कितने बार आ रहा है देखो, थ्री टू फाइव, तो टू कितने बार आ रहा है, फाइव बार। इसके बाद हम अगला देखते हैं थ्री, तो थ्री कितने बार आ रहा है, थ्री को ऑब्जर्व किया कि वो वन बार आ रहा है। इसके बाद हम किसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, फोर को। फोर कितने बार आ रहा है देखो, फोर बार। और फिर इसके बाद देखो फाइव, देखो कितने बार आ रहा है, फाइव आ रहा है सिक्स बार। और सिक्स कितने बार आ रहा है, टू बार। तो यही हमारा आंसर है पूरा, ठीक है। तो हमने फ्रीक्वेंसी टेबल बना दी है और इसमें कितने थे देखो, कितने कितने बार फेंका गया था, ट्वेंटी बार। तो टोटल कितने बार आई फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का टोटल कितना है देखो, आप ऐड करके देखो, टू और five seven eight four twelve six eighteen और टू ट्वेंटी। तो टोटल हमारा कितना आया है, टोटल हमारा आया है टोटल ट्वेंटी बार। तो आप ये भी लिख सकते हैं, नहीं लिखोगे तो भी कोई बात नहीं, ठीक है। तो I hope I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।